जय हिंद एवरीवन। और हम अपनी फंडामेंटल राइट की सीरीज़ कर रहे थे, मतलब Polity का कंप्लीट वीडियो जो है हम करने वाले थे स्टार्टिंग टू एंड। हमने प्रियम्बल खत्म कर रखा है, आर्टिकल वन से लेके फोर तक करा चुका हूँ मैं, सिटीजनशिप हो चुकी है, ट्वेल्व से लेके फोर्टीन तक हो गया, और उसके बाद हमने नाइनटीन से लेके ट्वेंटी टू तक अपने आर्टिकल ख़त्म कर रखे। तो आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में हम आर्टिकल ट्वेंटी थ्री से लेके कहाँ तक करने वाले हैं, आर्टिकल नंबर थर्टी तक। ठीक है, तो उससे पहले हमने थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया था फंडामेंटल राइट क्या है जो सबको मिलने चाहिए। उसके बाद थोड़े से हमने डिफाइन किया था twelve, thirteen, fourteen, right to equality हमने डिफाइन कर लिया था। फिर राइट टू फ्रीडम भी हमने बता दिया था, प्रोटेक्शन, जियोपार्डी, नो डबल जी, ये सब वगैरह वगैरह। ओके ओके ओके। अब हम जो हम शुरू करने वाले हैं वो है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। ये एक टाइप से हम कह सकते हैं कि हमारा थर्ड फंडामेंटल राइट है। अब इसके अंदर हमें क्या है, एक तो प्रोहिबिट करता है किसे, ट्रैफिक ऑफ ह्यूमन बीइंग। पुराने टाइम पे क्या होता था कि लोगों को ना, जैसे ये मोनू बंदा है, ठीक है, मोनू ने क्या किया, उसे एक स्लेव चाहिए या उसे कोई एक आदमी चाहिए जो उसके घर में काम कर सकता है, कोई भी। तो इसने क्या किया, उसे किसी एक बंदे को कुछ रुपए दिए और इस बंदे ने क्या किया, इसे एक बच्चा या कोई छोटा लड़का या लड़की गुलाम के तौर पे बेच दिया। तो ये क्या हुआ, एक टाइप से ह्यूमन ट्रैफिकिंग हुआ। क्या करे, buying and selling of person, ये सब इसमें प्रोहिबिट मना कर दिया कि आप किसी भी इंसान को खरीद नहीं सकते हो। दूसरा फोर्स लेबर, कोई आपसे ज़बरदस्ती का काम नहीं करा सकता, ज़बरदस्ती का काम नहीं करवा सकता। अगर करवा रहा है तो आप जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट में और कह सकते हो मैं आर्टिकल नंबर 23 वायलेट हो रहा है, या आर्टिकल नंबर 23 के तहत जो भी आप केस कर सकते हो। तो इसमें पहले यही है, traffic in human being, beggar and other similar force labour are prohibited, यही मैंने आप तुम्हें समझा चुका है। Contravention provision shall be offence of punishable according to law, ठीक है, ये भी हो चुका, मतलब कि उसे कानूनी सजा में। Nothing in this article shall prevent state from imposing compulsory service of public service, ठीक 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 ठीक, ये सब <clears throat> इसमें यही चीज़ मेंशन की गई है कि एक तो आपको कोई, मतलब कि मान लो कि आप हो, आपको कोई पैसे देके खरीद नहीं सकता, सिंपल से अगर मैं लेमन लैंग्वेज बोलूँ, या फिर आप किसी को खरीद नहीं सकते, बाइंग और सेलिंग किसी भी आदमी को या बॉडी पार्ट को इलीगली खरीद नहीं सकते हो। अब ये मत कहना कि सर मैं बॉस है, मुझे तो हज़ार रुपये देता है मंथली की, बल और उसके बदले में झाड़ू पोछा लगाता, क्या उसने मुझे खरीदा? नहीं, वो तुम्हें एक सैलरी पे करता है। तुम्हें अगर इलीगल तरीके से अगर वो खरीद रहा है और किसी और को सेल कर रहा है तो वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंदर आता है। और फोर्स लेबर हमने कैसे, कोई भी <clears throat> मान लो कि तुम्हें एक काम करवा रहा है, फोर्स लेबर में क्या होगा, अगर तुम, ये मोनू बंदा है, मोनू ने क्या किया, एक महीने तक काम किया, वन मंथ तक काम किया और उसे उसके वेज नहीं मिल रहा, <clears throat> उसे उसकी सैलरी नहीं मिली, तो एक साइड से क्या हुआ, ये फोर्स लेबर हुआ ना कि उसे बिना, और उसे मोनू को क्या किया जा रहा है, एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। मोनू को जब उसकी सैलरी नहीं मिली तो एक टाइप से फोर्स लेबर के अंडर आया, तो वो जाके केस कर सकता है कि ऐसे ऐसे हुआ है मेरे साथ और मुझे फोर्स लेबर की तरह काम करते हैं, या मोनू ने ज़बरदस्ती कोई उसे फोर्स करके कि नहीं कर वरना मैं तो जान से मार दूंगा, अगर ऐसा हो रहा है तो भी मोनू जाके केस कर सकता है। <clears throat> यहाँ तक आर्टिकल नंबर 23 खत्म हो गया। अब आर्टिकल नंबर 24 आता है, ये भी राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के अंदर ही आता है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के अंदर दो आर्टिकल आते हैं, 23 और 24। जो 23 है ये तो मैंने तुम्हें समझा दिया। अब 24 क्या है, ये भी प्रोहिबिशन की बात करता है। किसकी, employment of children in factories etcetera. अगर कोई छोटा बच्चा, मान लो 16 या 18 साल से नीचे का कोई छोटा बच्चा है, मतलब 16 कह रहा हूँ, 18 साल से कोई नीचे का बच्चा है, वो अगर किसी फैक्ट्री में या कहीं पे वर्क कर रहा है तो ये गैर कानूनी है। लिखा है ना, no child below the age of 14 year shall be employed in, मतलब हाँ 14 साल, 18 नहीं 14 साल, इन एनी फैक्ट्री और mine engage in any hazardous employment. अगर 14 साल से नीचे और किसी फैक्ट्री में वर्क करे तो ये उसके fundamental राइट के अगेंस्ट है, ठीक है। अब इसका एक एक्सेप्शन भी है, 24 का एक एक्सेप्शन भी है। एक्सेप्शन क्या है, अगर आप अपने होम में वर्क कर रहे हो, घर में काम कर रहे हो, फिर कह रहे हो कि मैं ये क्या कहते हैं मुझे एक्सप्लॉइट किया जा रहा है या फिर मुझे ये चाइल्ड लेबर की तरह यूज़ किया जाए, तो वो चीज़ गलत है। आप अपने घर में काम कर सकते हो, या अगर आपकी कंपनी है, आप 18 साल से नीचे हो बट आपने एक कंपनी स्टैब्लिश कर रखी है, तो उस कंपनी का क्या होगा कि अगर आप 18 साल नीचे तो आप ओनरशिप आपको नहीं मिलेगी, जो ओनरशिप है आपको उस कंपनी की नहीं मिलेगी। जब आप 18 के हो जाओगे, मतलब वो कंपनी किसी और के नाम पे चल रही होगी, वो आपके फादर हो सकता है या मदर हो सकता है, उस उनके नाम पे ये कंपनी चल रही होगी। जब आप 18 के हो जाओगे तब आप उनसे अपने ऊपर, मतलब ये अपना नाम करवा सकते हो कंपनी को, ठीक है। उससे नीचे आप अपनी मतलब अगर 18 से नीचे हो तो आप कंपनी नहीं चला सकते एक टाइप से, लीगली तो नहीं चला सकते। फिर जब हम बात करते हैं अपने फोर्थ आर्टिकल के ऊपर, ये हमारा क्या है, राइट टू रिलीजियस फ्रीडम, है ना। नहीं, ये कित-, कौन सा करा दिया मैंने, कितने करा दिए, 4। ये हमारा राइट टू रिलीजियस फ्रीडम शायद पांचवा है, हम्म, चौथा, 25, 26, 27, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म, हम्म, चौथा पाँच, हाँ ये हमारा चौथा है। हम्म, right to religion, freedom of religion हमारा फोर्थ आर्टिकल आता है। इसके अंदर हमारे कौन कौन से आर्टिकल आते हैं? इसके अंदर आते हैं हमारे पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस। ये चार आर्टिकल हमारे right to freedom of religion के अंदर आते हैं। कोई भी अगर रिलीजन से रिलेटेड कोई भी Fundamental राइट है वो इन्हीं चार के अंदर कंप्रेस होता है। पहला freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion. ये सिंपल सा हमें क्या चीज़ कह रहा है, ये हमें पहली चीज़ ये बता रहा है कि एक तो आप किसी में भी बिलीव कर सकते हो, बिलीव एनी रिलीजन, ठीक है, आप किसी में भी बिलीव कर सकते रिलीजन या किसी भी थिंग में, एनी थिंग। अगर आपको लग रहा है कि ये चीज़ मुझे शक्ति दे रही है, ये चीज़ अंगूठी या चाबी या कुछ भी, आप किसी में भी बिलीव कर सकते हो, कोई आपको रोकने टोकने वाला नहीं है। दूसरा, आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि आप मेरे रिलीजन को फॉलो करो, ठीक है, या फिर कोई आपको फॉलो नहीं कर, मतलब ये फोर्स नहीं कर सकता कि आप इस रिलीजन को फॉलो कीजिए या उस रिलीजन को फॉलो कीजिए, एक्स वाई जेड रिलीजन। ये इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन ना हो किसी भी रिलीजन के बेस पे। अब बट इसकी रिस्ट्रिक्शन है, क्या रिस्ट्रिक्शन है? पब्लिक ऑर्डर मेंटेन होना चाहिए। पब्लिक ऑर्डर मतलब कि आप किसी को हेट स्पीच नहीं दे सकते किसी रिलीजन के अगेंस्ट, हेट स्पीच नहीं दे सकते किसी रिलीजन के अगेंस्ट। फिर आता है मोरालिटी का। मोरालिटी क्या होती है कि आप अपनी बॉडी को या ह्यूमन, ह्यूमैनिटी को अफेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है, by doing immoral work. Religion के नाम पे आप कोई इमोरल वर्क नहीं कर सकते। फिर आता है हेल्थ। आप अपने जो भी क्या कहते हैं हेल्थ को रिलीजियस के लिए वो नहीं कर सकते, सेक्रीफाइस कह सकते हैं या फिर एक टाइप से टेम्पर नहीं कर सकते। ये आ गया हेल्थ में। फिर उसके बाद आता है अदर, अदर प्रोविजन, मतलब अभी तक अदर में कुछ भी अगर इनके अलावा अगर सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है कि ये चीज़ है, ये आपकी बॉडी या फिर इसे आपको अफेक्ट कर रहा है रिलीजन के नाम पे, तो वो अदर प्रोविजन में इंक्लूड कर दिया जाएगा। ये हमारा आर्टिकल नंबर 25 है। फिर जब हम फोर्थ के इस पे चलते हैं, article number 26, freedom to manage religious affair. अब क्या है, इस वाले में हमने पढ़ा था कि आप किसी भी रिलीजन या किसी भी चीज़ पे भरोसा कर सकते हो, मतलब किसी पे बिलीव कर सकते हो। इसमें क्या है, अब उसके जो आपका रिलीजियस अफेयर है उसे आप मैनेज कर सकते हो। अब इसके तहत क्या होगा, अब स्टैब्लिश या मेंटेन कर सकते हो, अपना इंस्टीट्यूशन बना सकते हो of religious and charitable purpose, ठीक है। आप चाहो तो जैसे अगर आप मान रहे हो कि मैं ये एक्स वाई जेड रिलीजन में बिलीव करता हूँ, तो आप इसके एक इंस्टीट्यूशन बना सकते हो कि यहाँ पे मैं इस गॉड या गॉडेस के बारे में लोगों को बताऊंगा या उन्हें समझाऊंगा, ठीक है। ये आपके इसमें आपको आज़ादी मिलती है।
उसके बाद बट आपका ये जो है चैरिटेबल पर्पस के होना चाहिए, आपके अपने पर्पस के लिए नहीं होना चाहिए, मतलब कि नॉट टू अर्न मनी, ठीक है, पैसे कमाने के लिए आप नहीं खोल सकते, दूसरों को समझाने के लिए या फिर अपने धर्म का प्रचार करने के लिए आप ये सब कर सकते हो। To manage its own affair in matter of religion, आप क्या कर सकते हो, अपने जो भी रिलीजन से रिलेटेड कोई भी अफेयर हो या कोई भी चीज़ होती है उसे आप मैनेज कर सकते हो अपने लेवल पे, ठीक है, कोई आपको रोक नहीं सकता अपने मैनेजमेंट से रिलेटेड, अपने रिलीजियस के मैनेजमेंट से रिलेटेड जो भी अगर आप चीज़ करना चाहो तो। ओन एंड एक्वायर मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी, मतलब कि आप जैसे कि एक्स वाई जेड आपने कह दिया कि मुझे ये इंस्टीट्यूशन है, इसके नाम पे आपने लैंड खरीद लिया, ठीक है, इसके नाम पे आपने वैन्स खरीद ली कि मान लो सेवा करने के लिए, इन सब के लिए, तो आप एक मूवेबल जैसे वैन्स हो गई या बसेज हो गई, इमूवेबल लैंड्स हो गई, ये सारी चीज़ हो गई, तो ये सारी चीज़ें खरीद सकते हो किसके नाम पे, अपने रिलीजन के नाम पे। Administer such property in accordance with law, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपके आर्टिकल नंबर 26 में आती है और वही चीज़ आती है। इसमें रेस्ट्रिक्शन क्या है, पब्लिक ऑर्डर नहीं होना चाहिए, मोरालिटी नहीं ख़राब होनी चाहिए, हेल्थ नहीं होनी चाहिए, और जो भी अलग-अलग चीज़ें होती है ये सारी अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। जो हमने यहाँ आर्टिकल नंबर 25 में ये चीज़ें पढ़ी ना, हेट स्पीच, ह्यूमैनिटीज़, ये सब हेल्थ वगैरह, यही सारी 26 में भी इंक्लूड होती है। जब हम बढ़ते हैं अपने आर्टिकल नंबर 27 के ऊपर, ये क्या बात कर, freedom to payment of taxes from promotion and particular religion. पहली चीज़ यहाँ पे ध्यान रखो, आप टैक्स इस मतलब आपको टैक्स से छूट मिलती है, ठीक है, आप टैक्स नहीं दोगे। दूसरा, आप क्या करोगे, आप अपने रिलीजन को एक्स वाई जेड रिलीजन को प्रमोट करने के लिए टैक्स या कोई पेमेंट नहीं करोगे कि मैं ये टैक्स इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मुझे मेरा ये रिलीजन जो है वो प्रमोट करना है, इसके लिए नहीं कर सकता ये, ट-, इसलिए आप टैक्स नहीं दे सकते। और थर्ड, गवर्नमेंट जो है वो क्या कर सकती है, कैन टेक फीस, ठीक है, ऑफ your institution. और ये याद रखना, अभी आप कहोगे सर ये तो टैक्स फ्री होता है, तो एक चीज़ याद रखना, fees is not equal to tax. Tax अलग चीज़ होती है, फीस अलग चीज़ होती है। गवर्नमेंट फीस ले सकती है, टैक्स नहीं ले सकती। यहाँ पे लिखा है ना, shall be compelled to pay tax, मतलब कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। Proceed which are specially appropriate payment expenses promotion maintenance, कुछ अगर आप किस अपना रिलीजियस इंस्टीट्यूशन आपने खोल लिया, उस पर आप कुछ भी करो, उसके ऊपर गवर्नमेंट को आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा।
अब हम आते हैं आर्टिकल नंबर 28 के ऊपर है, freedom to attend at religious institution और religious worship certain education system. इसमें सबसे पहली चीज़ यहाँ लिख देता हूँ, सबसे पहली चीज़ क्या है कि आप अपनी मर्जी से, चॉइस है आपके पास, कोई भी आप रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को अटेंड कर सकते हो या चाहो तो नहीं अटेंड कर सकते, ठीक है, अटेंड कर भी सकते हो और नहीं भी अटेंड कर सकते, वो आपके ऊपर है, कोई आपको फोर्स नहीं कर सकता। जो भी सेकंड, और इसमें क्या है, जो भी स्टेट फंडेड होंगी, स्टेट फंडेड इंस्टीट्यूशन होंगे। स्टेट फंडेड इंस्टीट्यूशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट, जैसे कोई गवर्नमेंट का कॉलेज है या स्कूल है, वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे किसी भी एक रिलीजियस मतलब उसे प्रमोट नहीं किया जाएगा, ठीक है, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन वहाँ पे नहीं दिए जाएँगे, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन या रिलीजियस को प्रमोट नहीं किया जाएगा कोई जो भी स्टेट फंडेड होगा। फिर थर्ड के अंदर आत, क्या आता है, प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट है, ठीक है, जैसे कि अगर मैं हूँ, मैंने क्या किया, अपना एक प्राइवेट ट्रस्ट खोल लिया, ठीक है, इस ट्रस्ट से मैं अब अपने धर्म का प्रचार कर सकता हूँ, तो मैं इस पे अपना रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दे सकता हूँ अपने प्राइवेट, मतलब अगर कोई बंदा किसी का प्राइवेट अगर ऑफिस है, जो भी प्राइवेट फर्म्स है, वो क्या कर सकती है, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दे सकती है और परफॉर्म प्रैक्टिस, अपनी प्रैक्टिस भी परफॉर्म कर सकती है। ये आर्टिकल नंबर 28 में तीन चीज़ मेंशन की गई है। अगर हम देखें, no religious instruction shall be provided in educational institution wholly maintained by state fund, ये देखो, ये मैंने यहाँ समझा रखा है ना सेकंड वाले में, nothing in clause shall apply to education institute in administrative state but has been establish under endowed trust which required religious, ठीक है, ये सेकंड वाला देखो, ये प्राइवेट ट्रस्ट वाला मैंने ये सेकंड वाले में है। No person attend any education institute recognized in state required fund shall be required, ये, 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 ये imparted institution attend religious worship, ठीक है, ये फर्स्ट में आ गया था। तो ये चीज़ें हमारे आर्टिकल नंबर 28 भी क्लियर हो गया है। और अब हम आते हैं अपने फिफ्थ के ऊपर, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, जो हमारा फिफ्थ फंडामेंटल राइट है। इसके अंदर सिर्फ दो ही आर्टिकल आते हैं, 29 और 30। ये हमारे आज के लास्ट दो आर्टिकल होंगे। अब 29 में क्या होता है, प्रोटेक्शन करने की बात की है, किसकी, इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज़ की। सबसे पहले एक चीज़ याद रखना, ये जो वर्ड है minorities, minorities is not mentioned in Indian constitution में, ये जो वर्ड है माइनॉरिटी जो वर्ड है ये मेंशन नहीं किया गया है, ये चीज़ याद रखना। तो 29 में क्या कहता है कि आप जैसे मान लो कि आप एक माइनॉरिटी ग्रुप हो, तो आप अपना क्या कर सकते हो, अपनी लैंग्वेज को, कल्चर को या स्क्रिप्ट को बचा सकते हो, ठीक है, कोई भी आपको रोकेगा नहीं। ओहो, ये चीज़ इसमें मेंशन की की गई है और कुछ है नहीं। Any section of their citizen residence of territory of India as any part therefore और डिस्टिंक्ट, देखो language, script, culture of their own shall have the right to conserve the same. इन तीनों को आप बचा सकते हो, ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया। No citizen shall be denied admission to any educational institute maintain by state और रिसीव एड ग्राउंड फंड, ठीक है, ठीक है। अब ये क्या होगा, कोई भी जो सेकंड में ये चीज़ है कि अगर कोई भी सिटीजन है वो उसे इंडिया का अगर सिटीजन है तो जो भी state funded, state funded institutes हैं या फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे उन्हें नहीं रोका जाएगा कि तुम इस माइनॉरिटी के हो इसलिए वजह से तुम्हें हम रोकना है। तो अगर उस, उस पे अगर स्टेट पैसा दे रही है, उस इंस्टीट्यूट पे, अगर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट पे पैसा, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट पे ऑब्वियसली बात है गवर्नमेंट ही पैसा देगी, तो अगर गवर्नमेंट पैसा दे रही है तो उस इंस्टीट्यूट में आपको जाने से कोई भी नहीं रोक सकता। ये याद रखना कि आप, बट अगर आप जा रहे हो कि मैं सिर्फ गोलियाँ चलाऊँगा आ जाके ये सब, तो ये चीज़ें नहीं होगी, ठीक है। तो सिंपल सा है, पहली चीज़ कि माइनॉरिटीज़ वर्ड मेंशन नहीं है इसमें, ये याद रखना। आप अपने लैंग्वेज, स्क्रिप्ट, कल्चर को बचा सकते हो। तीसरा, अगर गवर्नमेंट फंडेड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है तो वहाँ पे आप जा सकते हो और आपके क्या कहते हैं, आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा रिलीजन, रेस, कास्ट, लैंग्वेज, इन सब के बेस पे, ठीक है। ये जो है आर्टिकल नंबर 29 में मेंशन है। आर्टिकल नंबर 30 पे आते हैं, ये हमारा आज का लास्ट आर्टिकल होगा, ठीक है। इसमें क्या है, राइट ऑफ माइनॉरिटीज, ये भी माइनॉरिटीज की बात की, to establish administer education institute. इसमें क्या है, पहली तो चीज, all minorities based on religion language shall have the right to establish administer, ठीक है। अब ये पहले वाला समझ लो तुम, पहले वाले में चीज है माइनॉरिटीज बोला गया है, माइनॉरिटीज दो बेसिस पे बोला गया है। पहला बेस क्या है, रिलीजन के ऊपर। अब माइनॉरिटीज हम किसे कहते हैं, मान लो अगर 50% से कोई भी कम है तो उसे हम माइनॉरिटीज कह सकते हैं। फोर्टी, एक मान लो एक बंदा 49 पे है, एक 51 पे है, तो ये मेजोरिटी में हुआ ना, ये माइनॉरिटी में हुआ। तो रिलीजन कौन कौन से आता है, इस्लाम हो गया, ठीक है, सिख हो गया, जैन हो गया, बुद्धा हो गया, फिर ये क्या कहते हैं, पारसी हो गया। पारसी को हम पारसी नहीं कहते, हम क्या कहते हैं, Zoroastrian, Z O R O S T R I N, ठीक है। फिर क्रिश्चियनिटी हो गया, क्रिश्चियनिटी। अब क्या होगा, ये जो रिलीजन अगर माइनॉरिटीज में होंगे तो वो, और एक और चीज़, दो बेस बोलते हैं, एक माइनॉरिटीज और एक हो गया लैंग्वेज। लैंग्वेज को क्या कह सकते हैं, लिंग्विस्टिक।
लिंग्विस्टिक। अगर ये देखो यहाँ लिखा है establish whether based on religion और language shall have right to establish administer education. ये क्या कर सकते हैं, अपना एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये माइनॉरिटीज में है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक ये बात क्लियर है। अब उसके बाद आर्टिकल एक जो था state shall not in granting aid, हाँ shall not in granting aid to education should discriminate against the education institution ground, ठीक है। एक ना अमेंडमेंट आया था फोर्टी, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुई थी जिसमें आर्टिकल नंबर थर्टी ए को इंक्लूड किया गया था। अब थर्टी ए क्या है, अगर ये स्टेट है, स्टेट को ये पर्टिकुलर लैंड चाहिए और ये लैंड क्या है, माइनॉरिटीज के पास है। किसके पास है, माइनॉरिटीज के पास है। तो स्टैंड जो स्टेट है वो ऐसी, अब ये लैंड कब्जा नहीं कर सकती, स्टेट को क्या देना पड़ेगा, कंपन, कंपेंसेशन। स्टेट जब कंपेंसेशन देगी तब जाके माइनॉरिटीज, मतलब अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो होगा इस लैंड पे माइनॉरिटीज का, तब स्टेट को कंपेंसेशन देना पड़ेगा अगर उसे लैंड की ज़रूरत है तभी। यहाँ तक बात क्लियर है। एक बार हम रिवाइज कर देते हैं क्या आज कराया था, ये तो ट्वेंटी टू अगले था। तो आज हमने पढ़ा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, इसके अंदर आर्टिकल ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर आता है। पहला है कि आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग और फोर्स लेबर को प्रोहिबिट किया जाएगा। ह्यूमन ट्रैफिकिंग इंसानों का अगर खरीदना बेचना होगा उसे मना किया, मतलब वो प्रोहिबिट है, वो गैर कानूनी है और आपको ज़बरदस्ती काम नहीं करा सकता फोर्स लेबर की तरह। और प्रोहिबिशन मतलब अगर इस ट्वेंटी फोर में हमने ये पढ़ा है कि अगर आप चौदह साल से नीचे हो तो आपको फैक्ट्री में काम करने नहीं दिया जाएगा। और एक्सेप्शन है आप अपने घर में काम कर सकते हो। अगर आपकी कंपनी है और आप अट्ठारह साल से नीचे हो तो आपको ओनरशिप नहीं मिलेगी, आपको अट्ठारह साल के होना पड़ेगा तब जाके आपको ओनरशिप मिलेगी। ट्वेंटी फाइव में क्या है, ट्वेंटी फाइव में आपको बताया गया है कि आप अपने रिलीजन, मतलब किसी भी रिलीजन में बिलीव कर सकते हो और किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि आप ये रिलीजन प्रैक्टिस करो, और आपके रिलीजन के प्रमोशन से किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जैसे हेट स्पीच नहीं होना चाहिए, ह्यूमैनिटी को अफेक्ट नहीं होना चाहिए, हेल्थ खराब नहीं होनी चाहिए और अदर चीज़ें होगी। फिर छब्बीस के अंदर आता है फ्रीडम ऑफ, आप अपने रिलीजन को मैनेज कर सकते हो, ये छब्बीस के अंदर है, कोई आपको रोक नहीं सकता। बस उस जब आप मैनेज करो तो आपका एम प्रमोशन का होना चाहिए, मनी अर्निंग का नहीं। फिर ट्वेंटी सेवन के अंदर क्या आता है कि आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा और गवर्नमेंट आपसे फीस ले सकती है, टैक्स नहीं ले सकती। फिर ट्वेंटी एथ के अंदर है कि आपकी मर्जी, आप चाहे तो किसी भी रिलीजन को अटेंड कर सकते हो, नहीं कर सकते। स्टेट फंडेड इंस्टीट्यूशन में क्या होगा, कोई भी रिलीजन प्रमोट नहीं किया जाएगा और प्राइवेट ट्रस्ट में आप रिलीजन प्रमोट या रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। ट्वेंटी नाइन में माइनॉरिटीज़ की बात की गई है। माइनॉरिटीज़ क्या, एक तो पहली बात ये वर्ड मेंशन नहीं किया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। उसके बाद स्टेट फंडेड जितने भी इंस्टीट्यूशन होंगे वहाँ पे माइनॉरिटीज़ की एंट्री पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होगा और आपको इस बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा वहाँ पे, और लैंग्वेज स्क्रिप्ट कल्चर को आप बचा सकते हो। थर्टी में बात की गई थी हमने राइट बात की थी, अगर कोई भी माइनॉरिटीज़ है जैसे रिलीजन या लैंग्विस्टिक बेस पे वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट इस्टेब्लिश कर सकता है। और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट की बात की गई थी जिसमें हमने आर्टिकल थर्टी ए को इंक्लूड किया था, जिसमें अगर स्टेट को अगर माइनॉरिटी का एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या लैंड लेना होगा तो उसे कंपनसेशन देना होगा माइनॉरिटी को। तो आज के लिए हमारे लिए इतना ही। अगली अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आर्टिकल हमारा थर्टी टू से लेकर थर्टी फाइव है। तो अभी के लिए जय हिंद, और आप चाहे तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, मैं ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँगा। बाय।